जिसे मेरे पास मैं ड्राइब यूज़ करती हूं foto जिसे मैं गूगल ड्राइब यूज़ करती हूँ तो Google Drive के अंदर यह जिसे मैं एक ड्राइब बना लिए अपनी रिक्रॉडिंग्स के लिए या वेब के लिए तो उसी के अंदर में सारा कुछ पेस कर गथती है जितना हमारा core जितना हमारा basic layer होगा advance में कोई problem ही आएगी ठीक है जी एकदम scratch से start कर रही हूँ तो यहां पर क्या होता है यहां पर इंडिया में अपनी website चला रही हूँ तो अफ्रीका से भी कोई access कर सकता है जिसके पास internet है तो वो वेब पे इंडियनेट पे जो भी एफ को पोस्ट कर सकते हो तो वेब इंडियनेट का मतलब क्या होता है तो यहां पर इंडियनेट की बात हो रही है डिफरेंट डिवैसे का मतलब क्या होता है मेरे पास laptop है किसी की पास टाब होगा किसी की पास laptop होगा जब एक website चलाते हूँ अगर मैं यहां पे laptop पे कोई website चलाओ वो थोड़ा अलग तरिके से दिखेगी जो फोन के निदर चलात और उनके tools को process करने वाला या उनके बीच में communication establish करने वाला ही web technology है communication establish कर रहे हो अब विकी बीडिया जैसी website दुनिया में कोई भी access कर सकता है ठीक है जी अब विकी बीडिया पे कहीं न कहीं यह भी सहुलत होती है कि आप अपनी दिये के विचारों को post कर सकते हो जैसे एक बह problem आ रही है वो अपनी problem post कर सकता है कोई भी साथवला coder उसको solve करके दे सकता है getting my point to access web page a web browser is utilized web page क्या होता है website website किसे बनी होती है web pages से बनी होती है जी बिल्कुर तो उनके लिए हमें browser की जरूत होती है internet edge sorry chrome edge हो गया firefox हो गया a web browser is a software application that enables a display or text data images animation and videos on the internet the field of web technology is rapidly increasing with the new framework standard and language देखो जिस field में आप हो ना यह कभी static नहीं रहती हर बार change होती है हर बार कुछ नहीं कुछ नहीं होता है पहले जैसे simple example है पहले chat GPT का trend था अब black box का trend है हर चीज के trend यहां पे change होते हैं ठीक है जी web technology is a term used to describe all the different things people used to make website and web based application देखे जी web website अलग होती है web application अलग होती है ठीक है जी this includes software and hardware tools programming language and standard need to create and run web apps on the internet web technology compresses many areas including web design, web development, web servers, web browser, e-commerce and content management system इंसाई terms का अच्छे साथ संजोगे उसके बाद goal of web technology is to make web based application work better, faster and more enjoyable for people to use it's always changing and improving so we can make sure that most of the internet and all things that it offers classification of web technology का किस तरीके के होता है worldwide web आपको पता है ठीक है जी www के उपर जिसमें आप आप वीडियो से फ़ीड़ा सब पोस्ट करते हो web server क्या होते है जहां पे request send या response वाला approach होता है जैसे आप Amazon पे हो आप Amazon पे जिब को प्रोड़क्ट सर्च करते हो मैं आप Amazon की website खोली ठीक है जैसे मैं आपको like करके बताती हूं वह ज्यादा clear होगा अब जैसे मेरे पास यह website है मुझे समझ में आ रहा है कि इस website का एक address जा रहे है ठीक है जी अगर मैं इसको double click करूं तो ज़रा देख पा रहे हैं यह क्या लिखा हुए इसके address जोते हैं जिसको पीसी भी प्रोटोगॉस भी कहते हैं आपको website डालने के लिए जहां पर लिखा हुए अब जैसे यहां पर यह website है अब डिफरन तरीके की चीज़न यहां पर देख सकते हो यह मेरे पास है यह एक डानामिक वेबसाइट है यह static नहीं है यह dynamic website है अपने आप में यह web application है उसका मतलब क्या होता है मैंने अब यह वर्ड बताया वेबसाइट अगर मैं किसी भी प्रोड़क्ट को यहां पर देखती हूं मुझे technical सर्च करना है मुझे यहां पर बैग सर्च करने है मुझे यहां पर कुछ और सर्च करना getting my point वो चीजें कहां से निकल गया रही है वो उनके server इंसे निकल गया रही है जहां पर इनका data वे store है getting my point यहां पर जब मैंस बैग को सर्च करना हूं यहां फिर मालो मैंने इसके ओपर सर्च किया है यहां फिर मैं Google की ऊपर जाके कोई और word को सर्च करती हूं मैंने tiger यहां तरह लिए टाइगर के अंदर को मुझे सारी चीजे बता रहा है इस के लेटर ये देखो उसने मुझे कुछ और चीजे बता लिए इसके लिए तॉप स्टोरी का हो जाएगी और क्या क्या विडियो हैं क्या क्या चीजे आपने जिस्के कीवर्ड सेर्च करा और गूगल ने अ जल्ट आता है मुझे निकाल के रो तो यह क्या हो जाता है client and server request होती है जो आपके laptop होते हैं वे client होते हैं जहां पे सारा database store होता है उसको server गोलते हैं और example इसकी छोटी सो चोटी example जिसे bank employees होते हैं आपको लगता है कि हर bank employee अपने computer पे काम कर रहे हैं तो उसी के laptop में store है सा आपके देता है इसको response करता है नेस्ट इसकेंदर क्या होता है web browser they are the tools we use to look at web pages web page को देखना है जैसे मैंने amazon का web page देखा है तो मुझे इसके लिए google की ज़रूरत होगी अगर मैं drive को access कर रही हूं I need the web browser है इसके बाद यह कोच estimate CSS javascript होती है जिसको आपने पढ़ना है यह भी web technologies का part है HTML क्या होती है language that helps structure and show content on web page ठीक है याद रखो structure हम इसके लिए word use करते HTML structure प्रवाइड करता है एक architecture अगर आपने बनाना है तो आपको क्या चाहिए उसका blueprint चाहिए उसका structure चाहिए वो आपको HTML प्रवाइड करता है CSS क्या करती है helps to make web pages look pretty by adding color fonts and style style कितने तरीकों का होता जो आप इसके अंदर देखोगे Java script क्या होता है makes web pages do cool stuff like animation and interactive features बटन के उपर click किया तो बटन आपको किसी और page के उपर लेके जा रहा है बटन के उपर submit करा तो action में form submit भी हुआ है submit हो कि आपको next page के उपर लेके जा रहा है getting my point तो वो चीज़ा आप इसके इंदर सीखोगे उसके बार यहां बे क्या है back end technologies back end technologies में क्या होता है used to make the server parts of web apps work जैसे किसके इंदर back end मैंने कोई यहां पर price देखा मैंने यहां पे कुछ मुझे बैग पसंद आया मैंने add to card बगरा कर दिया अब जैसे add to card करा मुझे payment gateway के उपर ले जाएगा मैंने payment दी मुझे बैग निकल गया गया मैंने payment काम भी दी मेरा data काम पे store हो गया उनके database में जाके store हो गया that is the back end technology कि back end में यहां पे कुछ होता है front end मतलब जो सिर्फ website आपको दिख रही है उसके back end में क्या है then database का system जो आपको पता ही है mysql जैसे चीजों से होता है ठीक है जी उसके लिए SQL पढ़ना परता है database पढ़ना परता है back end technologies के लिए फिर next आपके परस क्या है importance of web technology क्या क्या importance होती है global reach होता है जैसे मिन आपको बताया कोई success कर सकता है cost effective होती है चीजों सस्ती भी होती है आपके लिए जैसे इसको ठोड़ा और elaborate करती हूं मान लो कि आपने एक website host कर लिए गूगल पर आपने www.com लिख दिया com is used for the commercial website जैसे की e-commerce website होती है e-commerce का मतलब क्या होता है जी बिल्कुल buying and selling जी बिल्कुल buying and selling over the internet अब वो buying and selling किसी भी चीज़ के हम कर सकते है getting my point उसके बद cost effective क्या है आपने जो वीडियो sorry अपने जो अपनी website डाल दी आपको packages मलते है monthly yearly आपको वीडियो पर आपको website पोस्ट करनी है इतना monthly package है इतना yearly package है getting my point आपको पे करना पड़ता है improved communication होता है of course improved भी होगा communications के साथ आपके जितने भी clients होगे मालो मेरी simple से shop है कि मेरी Indian मसाले वाली मेरी shop है लोग मेरे घर से वो चीज़े access कर रहे हैं वही अगर मैं website डाल दू कि मेरे Indian मसाले मैं यहां पे sell करती हूं और लोग वहां से website से वो चीज़े खरीच सकते हैं तो communication globally increase होता है इसलिए लोग website बनाते है अब यहां पे क्या है enhanced customer experience वही इसके अंदर है जितने customer होंगे उसका experience उतना बड़ेगा कि आपने बता दिया आप offers क्या क्या दे रहे हो उसके बाद access to data आपको पता ही है accessible इसके अंदर होता है mobile access जो website laptop वी पर चलाइए mobile के उपर भी चलनी चाहिए innovation होते है web technology drives innovation by providing a platform for new product, service and business model आपने आगे offer क्या चलाने है आप इसके इलावा अपने customers के लिए और क्या क्या चीज़े लेके आ रहे social impact आपको पता ही है जब इतनी चीज़े कर जाते तो social impact और जादा हो जाते वाई learn web technologies के अंदर सबसे पहले चीज़े इन-demand skills है अगर आपको job चाहिए web development की job चाहिए यह need to know how to make web technologies क्या क्या इसकीज़े system है तो यह in-demand skills होती है second इसके अंदर क्या है career opportunities वही web developer आपके career opportunities है जो बोल रहा है नहीं मुझे इतना जादा java में नहीं जाना मुझे इतना जादा पुरानी back-end technologies में नहीं जाना मुझे AI में नहीं जाना you can choose the web developer हां जी मुझे time पे आया गए good morning next क्या है flexibility web technology can be used to build various application and services providing flexibility in the type of work that can be underlinked जितना जादा मालो में 4 page website बनाई है उसमें content limited होगा वही मैं 10 page website बनाओ जिसमें payment gateway है something कुछ majoric website के अंदर होना चाहिए वो मुझे इसके अंदर मिलेगा second क्या है entrepreneurship आपको पता ही है इंटरप्रेंट्स कैसे बनाते है जितनी animation लगाओगे जितनी अच्छी CSS करोगे सब्सक्राइब continuous learning होती है remote work का मतलब होता है कि मैं एक जगा मेरे device है मैं किसी और रूम में बैठके भी अपना यह device access कर सकती है globally access, remote access कोई भी किसी भी तरीके से website को access कर सकता है फिर क्या होता है competitive advantage होता है इसके बाद आपको मिल जाता है यह web browser कौन सा यह विला इसके दर हमने क्या बताया कि provides a platform for internship enabling individuals to create launch their web-based business web-based business जैसे मैं आपको भी बताया कि मालो मेरी Indian मसालों की मेरी shop है वही मुझे website नेट पे डानी है तो मेरी customers increase होंगे जो मेरी घर पे नहीं आ सकते है वो सीधा website से order कर से ते business शिरू कर से जिसको मैं इंटर बनार कहते है ठीक है जी तो खुद का start-up business करना ठीक है जी यहां तर किसी को कोई डाउट अब next हम पढ़े हैं कि web browser क्या होते है it's a tool you use on your computer or phone to look at website online you can think of it as a special program that helps you to explore and find information online इसके अंदर कौन-कौन से हो सकते हैं अपरा, Edge, Firefox and Chrome तो यह सारे आपके browser ही होते है इससे आप directly phone में भी तो होते है phone में सबसे दा Google Chrome ही यूज करते है ठीक है जी when you use a web browser to use a special rule called protocol जैसे मैंने भी यहां पे protocol कि यहां में बात करी ठीक है to get information from website and show it to you in a way that you can read and understand it can also show picture, video, sounds on the web page that let you click on the button or link to a things like it fill or forms to get on the other website form आपके बास आता है सबसे पहले होता है आप कोई भी website access करें कहते है नहीं जे पहले लॉग इन कर उससे पहले आप आगे बढ़िन सकते है कहीबर होता है नहीं जे पहले आप हमारी cookies को accept करो इससे बगार आप आगे बढ़िन सकते है तो वो इसके अंदर functionality डाली जाती है web applications की Getting my point इसके अंदर ये Google Chrome, Mozilla, Firefox, Edge ये सारे सीज़र बताई हुए आप इनको deeply पढ़ सकते हो इसके अंदर ये थोड़ा बताया होगा web browser constantly involving नहीं नहीं features आते जाते है नहीं नहीं हर एक नहीं वर्जिन होता है for example जैसे कई इंडियन कंपनीज क्या होती है Infoices वगरा विप्रो वगरा वो कहती है कि अगर आपके laptop में Google Chrome का नहीं वर्जिन है तभी आप हमारा एक online जो टेस्ट होता आप वो दे सकते हूं कि वट इस वेबसाइट अब हम इसके नरोड़ा समझ रहे है वेबसाइट तक हम सब समझ चुकिया है कोई ऐसा जिसको कुछ पर डाउट है भी तक नहीं हो हम चालो तो वेबसाइट का मतलब क्या होता है सबसे पहले तो यह कुछ आपको image दे दी गई है हमने कुछ ऐसी चीज़ा बनानी है यहां पे कुछ transparent होगा कुछ underline है home page होते है about pages होते है background में एक image होती है उसके ओपर कुछ लिख सकते हो यहां पे कुछ logo दिया हुआ है logo किसके लिए help करता है logo आपका brand बताता है आपके brand की identification क्या है वह आपका logo बताता है जो कि usually company के अंदर जिसका जो graphic designer होते है जो कि generally उनका काम होता है एक logo design करना आप एक order होते हो आप जो script लिख रहे होते हो आपका काम है graphic designer ने जो layout बना के दे दिया उसकी ऊपर काम आपने करके बताना होता है getting my point the jobs आपको समझ में आ रही है अब next इसके इंदर क्या है क्या होती है website collection of web page है पहले तो हमने यही चीज़ समझनी है website collection of web page है आपने बोला मुझे website बनानी है तो पहले web page बना वह web page को आपको link करना पड़ेगा getting my point web page contains information ठीक है जी web page के आपने information होती है information किसी भी तरीके की हो सकती है these web pages are connected using a link and they are technically called hyperlink getting my point next क्या है website कित्री तरीके की होती है 2 तरीके की starting website and dynamic website अब before moving into that सरह इसके इसके ने थोड़ा concept और समझ लेते है website क्या है पहल तो इतना हम समझें collection of web pages है लेकिन आप वो technical person आपके पास जो client आता है वो आपको क्या वोलेगा जी मुझे एक website बनानी है मैं simple से example लेती हूँ जैसे मालू मेरे पास कोई chef है वो chef आया वो कह रहा है कि नहीं जी मुझे website बनानी है अब मुझे उसकी requirements पता है मैं अपना दिमाग चलाऊंगी मुझे पता है कि जो website वो बनाना चाहता है क्या होगा अपनी videos वेगरा post करता जाएगा अपनी तरीके से कोई इतना इसका community का scope नहीं होगा वही अगर वो website का website नहीं कुछ और बना दे जो अपने आप में एक app है मेंद्रा इस आप Amazon इस आप तो अपने आप में एक app होता है उसके बाद क्या होता है आपके पास एक forum होता है forum का मतलब क्या होता है कि मुझे यहां पर एक community स्टैबलिश कर देनी है मुझे अपने experience शेर करने है लोग उनको पढ़ेंगे मेरे साथ और interact करेंगे खीक है जी clear हुआ वैसे यहां पर और एक चीज होता है किसी ने forum के इलावा किसी और web technologies का नाम सुना है आपने कभी सुना हूँ जो client जो आपके बास आता है न उसको forum चाहिए होगा web based application चाहिए आपको client की requirements को समझना पड़ेगा सोचना पड़ेगा कि उसका फाइदा किसमी है मेरे पास यह नहीं बोलूंगी कि नहीं काम कर तुम website बनागी ठीक है मुझे website नहीं बनागी मैं उसके लिए forum बना के दूंगी या something कुछ ऐसी चीज बना के दूंगी अगर किसी को अपनी रेस्पी नहीं पसंद आई या कोई अच्छी चीज इंवेंटे करना चाहता है तो वह दो-चार लोंग साथ कम्मुनिकेट कर सकता है और उन चीजों को सस्क्राइब कर सकता है याद रखो जब ही subscription होती है या stack overflow जैसी कोई website होती है अब जो भी user उसकी अंदर अपने प्रड़क्स को sell करेगा बाय करेगा उनको एड्स का कुछ परसंद मिलता है या इस फॉरम प्लाटफोर्म होती है जिसे फॉरम के आगे भी कुछ के टिग्राजिशन होती है जो आगे लेक्टरस में भी पढ़ेंगे क्योंकि थोड़ा टेक्निकल समझने के लिए अपको थोड़ी टेक्निकल एस्टिमल की आगे आप इस फॉरम प्लाटफोर्म के लिए यूज हो रही है वह पर्पस यह कि आपने community increase करनी है लोगों को एक दूसरे के साथ communicate करवाना है जोड़ना हमके साथ जी बिल्कुल तो जैसे कई बार होता है जैसे जबनली गेम में क्या होता है मालनो मुझे कोई भी गेम खेली है काल की गेम में खेली है उसके इंदर एड आगी अब जब मैं एड के ओपर क्लिक करनी तो I need some coins तो मुझे coins में मिलते हैं तो जो processing होती है उनका कुछ percent उस developer को भी मिलता है Google तो अपनी website में पैसा कमाता ही है लेकिन उसका कुछ percent उस developer को भी चाता है Getting my point अब जैसे इसके इंदर एक और चीज में बता रही थी कि website static में क्या होगा Static एक ऐसी website होती है जिसमें हम कोई database का काम नहीं कर रही होते है यह मेरा client है इसी के उपर सारा काम रहेगा कहीं पे चीज़े जा कि store नहीं होती मैं जा रही हो अपनी website गनतर में इसको पढ़ रही हो ठीक है वहां तक मेरा काम होगा Getting my point अब जैसे माल लो कि मैंने एक नहीं मैंने AI के उपर एक नहीं कुछ you know post डाली है ठीक है आपने आपको पोस्ट अच्छी लगी ठीक है मैंने website क्योंकि मेरी static website थी Do you know the plagrism here? Do you know? You should know Plagrism का मतलब होता है हाँ किसी और की चीज को कॉपी करना मैंशन ना करना तो copyright हो जाते ने इसके अंदर के आपने किसी का copyright लिया है तो चीज़े आप इसके अंदर समझोगे टेक्निकली इन चीज़ों को समझना आपने Getting my point कि अगर किसी और की outsource xyz source देते हो तो उनको आपको mention करना पड़ता है Getting my point clear हो गया अब इसके अंदर थोड़ा और चीज़ बताया हुआ है कि क्या क्या चीज़ें इसके अंदर तो यह website इसके अंदर हो गया static का मतलब क्या है static webpage sometimes called a flat page यह stationary page भी बोलते है हो सते है client आपको in words से बोले जो आपको guess करने है ठीक है जी flat page का मतलब क्या होता है stationary सा page चाहिए उसका मतलब हो static website मांग रहा है ठीक है जी is a web page that's delivered to the user exactly as a store उसके दर में बारबत ने मुझे changes नहीं करने मैंने बना के रख दिया ठीक है जिसके नजरा कुछ changes निकरने तो dynamic website क्या होती है अपने आप में एक web application होती है जो client browser से database के साथ connected होती है ठीक है जी और starting website dynamic website का क्या मतलब है वो starting website HTML CSS JavaScript से बनी होंगी dynamic PHP MySQL के साथ connectivity करके बनी है ठीक है जी उसके बाद categories of website में क्या होता है website मतलब non interactivity simple उतनी हमें interactivity नहीं चाहिए होती है web forum जिसके मैंने अभी बात करी वो क्या करेगा make a community website website मतलब non interactivity जिसको हम static website बोल गते है so basically जो website है वो हर कोई इसको website ही बोलेगा जिसमें आपको अभी बदा है जो कहीगा नहीं मुझे community बनाने मैं चाहती हूं कि लोग मेरे आस पास रही ताकि मेरी connectivity बन सके मुझे ads मिलेगे something ऐसा कुछ भी तो उनके लिए में क्या चाहिए होता हमें बदान को web forum की जरूरत है उनको website की जरूरत नहीं है website हमें a static website समझ रहा है जिनकी interactivity है आज को change हो चुका है they said कि static website not that much interactive हम वो चीज़ सीखेंगे कि कैसे बनाते है ठीक है जी प्रॉपर एक form validation होगा इसके अंदर animations work करते होंगे page जैसे मैं कुई website चला रही तो website चलाने से पहले कुछ loading का animation आता है तो वो भी इसके अंदर सीखेंगे प्रॉपर javascript सीखनी है क्योंकि आपको आगे further web technology सीखनी है जो कि सीखनी ही बड़ेंगी तो उसके लिए आपको javascript आने चाहिए next मारे पास का है web forum to use to make a community web application क्या होती है dynamic website just like a software just like an app blog क्या होता है also website ही होती है business के लिए posting about article updating your community structure जैसे आते है blogging के लिए तो यह वही चीज होती है next हम further introduction शुरू करें HTML से ठीक है HTML क्या होती है hypertext markup language होती है एक-एक word का मतलब समझेंगे थोड़ी से introduction आपको समझ में आ चुका है HTML किसके लिए use होती है एक website को परवाइड करने के लिए चाहे तो आप HTML is a hypertext markup language that defines the appearance of the contents on a webpage एक text है heading कैसी दिख रही है choti heading कैसी है HTML allows to how the text, image, graphic and videos can be formatted shown on the webpage markup tells the web browser how to display webpage words and images एक-एक word comes and each individual markup code enclosed between this angular brackets जिनको हम बोल देते है tag बोलते है tags भी अब अच्छे समझोगे फिल्हाल ht का मतलब क्या होता है hypertext जो text that acts as a link markup का मतलब क्या होता है जो symbols के लिए stand करता है here text are markup in the symbols generally known as tag अब जो भी काम करोगे इसके अंदर वो tag इसके अंदर लिखोगे आपको अपना जो word लिखने है hello welcome to my website वो भी एक tag के अंदर होगा अब tag कौन सा होगा वो पूरी तरीके से आप decide करोगे आपकी website आप design कर सकते हो getting my point तो markups का मतलब हो गया language का मतलब होता है extensive language क्योंकि इसके अंदर आप javascript और css भी सीखते हो getting my point तो इसका structure होता है आपको बताया मैंने एक website को खड़ा करने के लिए structure होगा for example अगर मैं इसको खोलूँ अभी यह मिर पास website है मैं inspect पे जागे इसके website का अगरी code देखू तो यह मुझे मिल रहा है इसके अंदर यह पूरा code है यह देख पा रही हूँ इसके देखे का कुछ script आपने लिख रही है याद रहो HTML is not a coding language it is a scripting language getting my point तो कभी यह मत बोला आप यह कह सकते हो कि HTML is a markup language or HTML is a scripting language but never say HTML is a coding language तब यहां पे यह मैंने जो code खोलके रखा हूँ है अब starting में एक line पढ़ पा रहे हो dog type HTML लिखा हूँ है उसके बाद HTML लिखा हूँ है उसके बाद head लिखा हूँ है उसके बाद body लिखा हूँ है और कुछ frames गयरा बहुत चीज़ें इसके इसके दर यूज करी हूँ है और अगर मैं last में हटा हूँ तो यहां पे body बंद हो रहा है और head कहीं ऊपर ही बंद हो चुका हूँ है body से पहले बंद हो चुका होगा यह body और head इदर ही बंद हो गया यह देखो यह head के अंदर कुछ ऐसे script वगड़ा कुछ लिखी होई है कुछ metas बनाए होई है यह हमने सभी चीज़े पढ़ दी है अगर मैं इसके इंदर थोड़ी चीज़े हटा दू suppose यह body tag है इसको हटा दी तो यह body के इंदर जब मैंने इसको remove कर दी देखो इदर सारा empty हो गया यह जब मैंने Amazon के website साथ कभी कुछ छेड़ खानी कर रही है body tag remove किया तो सब कुछ खराब हो गया देखो head उदर ही है इस website का नाम ही अभी गया लेकिन मैंने body विला सारा पाट उडा दी सारी CSS विला सभी चीज़ उडा दी getting my point जिन चीज़ों से आप यह चीज़ सीखोंगे कि कहां पर कौन सी चीज़ यहां पर आने वाली है वापस सेलते हैं अपने structure के अंडर तो structure के अंडर आप पहली line के देख पा रहे हो dog type HTML यह जो मैंने structure बना है आपको exactly वैसे ही लिखना है क्योंकि यहीं चीज़े stored है इस ही से website करती है अब next क्या है dog type HTML तो dog type HTML यहां तक क्या है एक text समझ रहे हम जो की दो angular एक angular bracket के अंदर इस angular brackets is known as tab इन tags के अंदर ही आप अपनी सारी script लिख होगे सबसे पहले इसको read कर लेते है dog type HTML का मतलब क्या हो गया hypertext markup language dog type का मतलब होता है dog type which means document की type कौन सी है तो जी document की type है HTML जिसके अंदर आप hypertext markup लगा सकते होगो and CSS javascript को भी लिख सकते हो make sense anyone किसी कोई doubt है no next जिसके अंदर क्या है HTML so यह HTML tag यहां से start हुआ यहां पर बंद हो गया क्या logic हुआ क्योंकि tags की property होती है tag start भी होते है but not every tag tag start होंगे कुछ close होंगे कुछ close नहीं होंगे getting my point उनको हम धीरे धीरे समझेंगे HTML के अंदर दो tag लिखे हुए कौन-कौन से head head का मतलब होता है यहां पर इसके ऊपर का जितना portion है यह सारा head है यहां पर यह पूरा जो देख पार है वह सारा head से body tag इसी के अंदर अब अपना सारा code लिखोगे getting my point head के अंदर क्या होता है title होता है और यह जो title यहां पर आ रहे है यह सारे वही titles clear होगे इतना logic उसके बाद body के अंदर अपना सारा code लिखते हो इसको bind up कि मैं इसी लिए बता ज़ती हूँ समझो कि डॉक्ते पेस्टिमल किसके लिए यूज होती है यह जो आप browser पे सारा काम execute करते हो ना यही ब्राउजर के साथ communicate करती है आपकी जो code जो आपकी script हो किस तरीके से replay करती है getting my point clear होगे अपकोचे से यहां तक किसी कोई doubt अब next आपका html यहां पे एक tag है जो एक box की तरीके होता है container होता है container के प्रॉप्टी के होती है चीज़ा डाले जाओ डाले जाओ elements डाले जाओ जब तक वो overflow नहीं हो जाता tags ही तैसी चीज़ा जो overflow नहीं होगे getting my point जब होगे तो इस overflow कम control भी करेंगे getting my point कि किस कंदर कुछ properties भी होगी everyone clear हो रहे सबको कोई जिसको थोड़बो no doubt रहा है कुछ make sense नहीं हो रही no one okay चलो move करें अब यहां भी आपको different type of layout बता दती हूं HTML के अंब जैसे कि यहां पर यह है जब website tick होती है तो उसके अंदर header होता है footer होता है कुछ navigation होती है उसके अंदर content होता है अब यह जो कुछ navigation होगी ना यह admin की होती है समझे सीज़ को जिसको हम डाशबोर्ड बोलते है मैं एक airline reservation system बनाना है उसके अंदर मुझे करना है admin panel बनाना है और यह user panel भी होगा admin की होगा flights को change बना कर सकता है कौन से employee किस gate number भी होगा मुझे इसको change करना है news employees को hire करना है user होगा उसको क्या उसको से flight से मतलब है तो दो तरीके के मेरे login हो सकते है getting my required तो यहां मेरे पास क्या हो जाएगा इस तरीके की nav होगी इस तरीके की nav आप खुद बनाऊंगे मैं कौन से सिखाऊंगी मैं इस तरीके की nav सिखाऊंगी मैं यूजर की सिखाऊंगी admin वाली आप खुद ट्राइगर हो ठीक है जी तो यह head to head काऊंगा यहां पर भी header tag है यहां पर भी footer tag है header के बाद हम एक nav डाल सकते हैं उस nav के अंदर कुछ section बनाके कुछ side पर भी कुछ लिख सकते हैं सिंपली आपको भी जिसे मेरे पास यह विक्कीपीडिया है ठीक है अब जैसे यह मेरे पास इसका home page आ जाता है अगर वही विक्कीपीडिया की website अगर मैं फोन के उपर open करों तो फोन के उपर कुछ अलग तरह की से आएगी ठीक है जी जैसे अगर मैं यहां पर क्लिक करों अब यह क्या यह क्लिक करोंगी तो यहां पर क्या हो जाएगा यह एक web page खुल जाएगा आप देख पा रहे हो यहां पर इसका क्या है यह सार इसका header का section होगा इस website की जैसे मैं नीचे जाओं तो यह इसका कुछ पूडर का section होगा और website यह अलग तरीके इससे यहां पर यह साइडे बिलकुल empty है और टेक्स सारा बीच में है सेंटलाइज है ताकि हर डिवाइस के चल जाए हर डिवाइस के अपना resolution होता है height width होती है जो इसने images लगाई हुई है हर image के अपनी height and width होती है getting my point इसके जैसे यह सर्च लगा दिया हुआ यहां पर यहां तक सारा clear हो गया कि layout बड़े तरीके की हो सकती है clear everyone सबको clear हो गया अब इसके आगे move करें चालो तो यह जो PDF मेने डाला हुआ है यह मैं आपको send भी कर दूँगी ठीक है but before that एक काम करते है let's see कि हम अपना जो code editor है उसको कैसे install करेंगे ठीक है तो जिनके पास laptop है वो प्रीस open कर लो और साथ-साथ में install करने शुरू करतो तो आपने सर्च करना है VS code download code editor को क्या मतलब होता है कि आपने जो website बनानी है वो बनाने के लिए आपको एक चीज की जरूरत है एक code editor की जरूरत है code editor क्या होती है जो हमारे लिए help करते हैं ताकि में अपने code को बड़े ही एजले लिख सके यह को school college वहला काम नहीं को जो मैं आपको notepad बेकराऊंगी मैं आपको professional चीज पेकराऊंगी जो की VS code है जैसे first website आती इसके उपर आपने क्लिक करना है इसके उपर इसको क्लिक करना है और जिस्टार्ट हो जाएगा डाउलोड यहां देखो डाउलोड स्राट हो गया ठीके जी जितना fast minute end होगा उस speed से डाउलोड हो जाएगा यहां तर किसी को कोई question नहीं किसने कुछ पूचना है इसके कि अधिन से पर आपको प्रचना को प्रचना होगा तर किसी को किसे पर इसके इसके निए डिपने स्पार यूंकि आपक्ट भी स्पीड केके इसमें इसमें बिदाने अगता है फुल्स्टाइक डेवलिपर के लिए इट नीट्स एट मन्त मैं अपने तरीके से बता हूं जितना मिर को भी लग सकता है आठ के नौ मिने तो डेफिनिटी लगते हैं अगर अच्छे से स्क्राइच से कर अच्छे से समझना है प्योंकि कर मैं इसके अंदर सारी चीज़े गिनके चलू कि बढ़िए बंदा मन भी हार जाता है वह ओट एर नहीं सॉल्व हो एक तो यह इन फिल्स आफ मन लगी जाते हैं अगर्शा स्पीड के उपर बरता है जाव और पाइतन इस अलवेस्स के लिवानगाण टू है यह दोनों हमेशा है को इसको पता है कि नहीं मुझे स्टार्िकल में छोड़ा जाना है वो data sentence में जा सकता है, data list वगरा field में जा सकता है, जिसका math वगरा भी ठोड़ा strong है, इसको पता है मुझे AI में जाना है, वो भी python में जा सकता है, आगे इसके इसके इंदर move कर सकता है, neural networks में समय सकता है, अब जिसको पता है कि मुझे coding करनी है, मुझे apps अच्छे और बना रहे है तो जावा में भी जा सकता है, जिसको उसे website बनानी है, जिसको वेब का पूरा काम सीखना है, वो web developer की profile शूज करता है, अब सीखो कुछ भी full stack में भी आपकी profile एक हो जाए, तो आपके लिए जादा beneficial होती है, किसी भी चीज में mastery करना, beneficial the most, वो आपको जादा बेंपिट करना इखो आज के टाइंपे एक लिए जाए, जाए, जाए जाए, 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 किसी भी आपके लिए, जाए, अपको ये बोले की नहीं नहीं आपको तो हर चीज आने जए थे, आपने फुल stack कर रहा है, तो आपको बाकी का बेश काम पर है, आपको वो चीज़ है नही मेद आपको हर चीज़ हानी जाहिए था था और बाई कार था यह था निदे डर्सकर्ण यह थूस्ट इन ब्रेकर मैं अगर ऑजेश बा़ के कर थाई शच्छछ गरव मुटत्र समय था है वेपवार ने तरह निया पार चारी, इन्यारों और मुझा पार चाहिए लिए कर दोनारी है वो जैसे तो में आप इन्यारों बनांके हो बनातों चीजने के लिए जाएं तो यहाँ पे हम जरह सी की जरब जाते हैं और आपने यहां पे डियूर से प्राइब टरह लगा इंस्टाल जैसे इंस्टाल होता हम इसके अंडर नाज फोल्डर नहीं है ठीक है जी कि यहाज़ रखना जो भी प्रजेट बना रहे हूं जो भी फाईले भुना रहे हो कोई एक लोकेशन ये नाव मिमेज़ देक्स्टाप पे हो फाईलेगर के बना रहो ह। वरना बाद में प्रॉब्लम होईगी इसको जैसे फिनिश करा यह उपन हो जाएगा तो मैंने तो बहुत बार यूज करा है तो मेरा कुछ इस तरीके से आ रहा है वी एस कोड आपका जो वी एस कोड होगा वह कुछ आलग तरीके से आएगा आपका वी एस कोड स्टार्टिक में कुछ इस तरीक एक आएगा ठीक है आपने इसके अंदर क्या गाम करना है आपने जाना अपने फोल्डर के अंदर कोई सी डर में अगर होगी तो उन में से कोई फोल्डर बना लेना जैसे स्पोज मेरे पास नहीं है तो मैं क्या करूंगी इस में जाओंगी यहां से मैं एक नया फोल्डर सेलेक्ट कर लूँगी उस ने फोल्डर का मैं नाम रखे हूं एस्टेमिल फोल्डर एंटरेट करो और एस्टेमिल फोल्डर यहां बन गया ठीक है इसके उपर क्लिक करो और यहीं पर आपने सारी फाइले दिनानी है जैसे जैसे यह जहां से भी होगा आपने सारा इसी के अंदर बना रहा है तो मुझे अपने फोल्डर करो यह जो आपने फोल्डर अभी करा उसके ओपर क्लिक करो select folder और वही आपका folder जोगा वो उपन हो जाएगा और याद रखो यहां पे कराएगा yes trust the author यहां पे सिपमे इसको क्लिक करो इसी गंदर आप अपने सारे प्रोजेक्ट बना रहे हैं चाहू तो इसके लिए एक और फोल्डर भी बना सकते हो जैसे आप class का काम कर रहे ह जो अपना में प्रोजेक्ट बनाओंगे उसके लिए अधर फोल्डर हो जाएगा और प्लीज प्राक्टिकल इंप्रेमेंडेशन पे ज्यादा ध्यान देना class में मैंने प्राक्टिकल ही करवा रहा है कोई जादा theory नहीं होगा theory सिफ web technology इसको समझने के लिए ठीक है जी इसक सब्सक्राइब करना है तो सब्सक्राइब कैसे गरना है मालो मैंने नाम दिया इसको फर्स्ट डॉर्ट लिखना है साथ में HTML मतलब अगर आप HTML की extension नहीं दोगे तो आपके फाइल नहीं चलने वाली तो डॉर्ट है आपने लिखना है टैग्स आने शिरू होगे यह देखो टैग्स भी आने शिरू होगे ठीक है इसका मतलब आपके फाइल जाए वो ठीक से सेव हो चुकी है अब यहांब एक सिंपल काम करना है ठीक है अब वो structure मैं ऐसे करके कि ना पूरा लिखने नहीं वाली मैं ऐसे structure नहीं लिखने वाली मैं क्या करूंगी मैं boiler plate का य होट कर लो shift plus exclamation mark जैसे आप हिट करोगे तो यहां पर suggestion आएगा suggestion के ओपर आपने एंटरेट करना है आपकी पूरी boiler plate आजाएगी clear हो गए जिसको कोई एसे जिसको अभी तक नहीं clear हुआ मैं एक बढ़ दुबारा करके बता रही है ठीक है हमने क्या करना है shift plus exclamation mark जैसे कि मेरे पास laptop है तो यहां भी जिस shift है और यह exclamation mark है इन दोनों को आपने hold करके रखने है तो just shift exclamation mark एंटरेट करो और आपकी यह task जैसे clear हो गए सबको सबको कोई essence को नहीं clear हुआ उसके बाद अभी यही सारे मेरे tag नहीं जिसके उपर मैंने count करना है for now यहां भी जब meta वगएरा आ रहे है यहां मेरे पास आप देख पर एक title tag है ठीक है जी मेरे पास title tag है मैं इधर से window को बंड़ी कर सकते हैं अगर किसी के बास जादा first crate हो रहा है जैसे यह चीज़े है तो आप क्या कर सकते हो यहां से इसको बंद कर सकते हो विंडो को आपके पास पूरा surface होगा आपके लिए जै इसको बंद मुझे इसको चेंज कर मैं फिलाल क्या करी हूं यह document हाना रुको मैं पहले आपको ना execute करके बता दूं आपको वो जादा clear रहेगा जिसके बास laptop अगरा है वो क्या कर सकते है function key plus f5 execution के लिए ठीक है जी function key plus f5 ठीक है जैसे ही आप इतना प्रेस करोगे अपने laptop के तो यहां पर यहां पर क्या हो जाएगा Chrome अपन हो जाएगा यह मुझे यहां पर suggestion पूछ रहा है कि आपने Chrome से execute करना है यह एज से करना है कि आप एक्स्टेंशन से भी काम करेंगे एज तो आपको सबको पता है यह चाहँ तो उसके इसे कर सकते हो लेकिन मैं यूजरी प्रे डी लएबसाशन से रखेशन से करता है कि मेरे लिजरी पीमा सबकेशन सतहुन से उसने रह कि प्रमां करते है इसे ने पर इबसें कंगेंगेशन अब यहां पर देख पा रहे हो यह क्या लिखा हुआ है, डॉक्मेंट लिखा हुआ है, यह मेरी website का title है, तुम यहां पर first time क्या करने वाले हैं, website का अपना title जो आपसको change करने वाले हैं, याद रखो, title tag start हुआ, title tag close हुआ, कैसे close होते है tag, tags जो होते है, वो forward slash से close होते है, ठी अच्छल content होगा, मालो मैंने एक website का नाम देना है, मैंने लिख रही हुआ है, ठीक है, मैंने लिखा go get shop, यह मेरी website का नाम है, तो मैंने इसको क्या करना है, मैंने save किया, ठीक है, वापस अपने web page के अंदर, page को reload किया, तो अब देख पा रहे हो, यह go get shop यहां पर change हो गया, अब यहां पर एक चीज़ और, जैसे ही मेरे बस keyword है, तो मेरे पास के नीचे क्या एक tab open हो चुके है, यहां तो मैं अपने mouse से इनको click करूँ, जैसे मुझे VA score मुझे Chrome पर जाना है, तो मैं यहां पर click करूँ, यहां फिर मैं और क्या कर सकती हूँ, मेरे पस और alternate option क्या है, य इसको छोड़ो, ठीक है, ट्राय करो जितना काम keyword से कर सकते हो, मैं alt plus tab कर रही हूँ, और यहां में अपने सारे tab स्विच कर सकती हूँ, मुझे display tab पे चाहिए, मैंने मालो मुझे Chrome पे जाना है, go get shop पे जाना है, मैंने छोड़ दिया हूँ, और मैं इस पर bounce की, जितना सदा shortcut क सब्सक्राइब कर सकते हो, आपके लिए उतना अच्छा है, rather than dragging the mouse in and out, clear हो गया everyone, सब को समझ में आगया कि किस तरीके से काम करना है, all plus tab, to switch the tab, जी बिलकुल, अब मालो मुझे कुछ और रखना है website का नाम, तो मैंने अपनी website का नाम जाया है, को कुछ और रख दिया है, आप switch करना है, और वहां पर जाके अपने reload करना है, अब जैसे यहां पर देखो, एक चीज़ और समझ लो, पहले पूरा VS Code समझ लेते हैं, मैंने दुबारा से किया F5, तो यहां पर यह run हो रहा है, आपको कैसे पता चलेगा कब run हो रहा है, कब नहीं हो रहा, यह indicator देख पा देते हो, तो यह भी ultimately बंद हो जाएगा, आप चाहो तो इधर से भी अपने webpage को बंद कर सकते हो, और दुबारा से execute भी कर सकते हो, क्लेर हो गया सबको, कोई ऐसा जिसको अभी भी doubt है, और सम्थिंग, बीए स्पोर्ट को जरू चलाना अच्छे से सीख लो, ताकि फिर बाद कोई प्रॉब्लम ना, क्लेर, सबको अब प्रीस इसकी एक प्रैक्रिस कर लो, जो नोट्स दी है, प्लीस एक बर गोत्रो गलो, जिसको किसी चीज में doubt है, और में बताओ, और नोट्स में भेज दू, और प्लीस अभी के सारी इमेल इडी ग्रूप में बेज दूँ, और प् अबका भ्रूप में बाद और वुदल्स, और में चीज में है, और रहे हैं, और रहे हैं, और रहे म में अभ्ली से तो ईसमी एक जाल एक है, इदक उच हो नोटते हैं, अमका रbutक प्रीछ Ferrini, ली में ग्याझ के हैं, आपस्हॡ़ कियाह। सुख अए़ वleम, जोस्ऱ आप आप अप कि अप्र बैली जो रिकॉर्डिंस होगी वह मैं आपको सेंड करते होगी तो प्रीज इसको भी बड़ वह सुझ दूरु रहें कि अे कि अपुल रहें करते हैं और भी बड़ that कि अे चाया रहें होगी तो सेंड करते हैं प्रों कृरा ओटो कि भी दूर रहें होगी कि प्रीज दूरु रहीं प्रinde क keen